बॉलिवूड केफे आज एक्स्पेन कर रहा है 2019 में रिलीश हुई एक रश्यन मूवी सन ओफ आरिच रश्या के सबसे अमीर आदमी की एक बिगडी वी उलाद गृषा जो अपना सारा टाइम नाइट क्लब पार्टीज लोगों को परिशान करने में और रूस तोड़ने में गृषा इतना ज़्यादा अमीर है कि वो दूसरों को अपने सामने कुछ नहीं समझता गृषा एक रात को एक लड़की को परिशान करने के बाद में सड़क पर अपनी लगजरी कार अंधा दुन चला रहा था तो ट्रैफिक पुलिस वाला उसको रोक देता है लेकिन वो ट पुलिस ऑफिसर दोस्त के साते हैं और पुलिस ऑफिसर गृषा के फादर को बताता है कि तुम्हारा बेटा इतना ज़्यादा विगड़ गया है कि वो एक ट्रैफिक पुलिश्मेन को सड़क पर आधी रात को गसीरता रहा और अब वो हॉस्पिटलाइज हो गया है इसका क परिशान होके वहां से चले जाते हैं और गृषा को सुधार के लिए अपनी एक फिमेल फ्रेंड एनस्टीशिया के पास जाते हैं जो कि एक टीवी प्रोडियोसर थी वो गृषा के डैट को अपने एक फ्रेंड जो की हॉरर मोवी में और सैट डिजाइनिंग में स्पेसलि अपने बेटे के बारे में बताते हैं और उसको दोदारने के लिए कुछ प्लान करने को कहते हैं एक रात को गृषा पार्टी करके लोटता है तो वो देखता है कि उसकी लगशरी कार को एक वैन ले जा रही होती है तो वो उसके पीछे दोड़ता है गृषा को पीछे से को लेट के ग्रिशा उसको कहता है तो आडियोम तो कुछ नहीं पता है बड़ा तयार कर ले नहीं तो और चाबु के खानी पड़ेगी ग्रिशा को कुछ समझ में नहीं आता तो वह वहां से भागने की कोसिस करता है और भागते-भागते ग्रिशा पकड़ा जाता है और ग्रिशा को दूसरे से कहती हैं कि आज मेरा बड़े हैं आज किसी को फासी नहीं होनी चाहिए इस बात पे वो ग्रिशा की फासी माफ कर देते हैं गाव में होती हुई ये सब चीजे आस्मान में उपर उड़ता हुआ एक बर्ड देख रहा होता हैं ये बर्ड गाव के बाहर बनी हुई एक और मुवी के फ्रेंड लीव ने पूरा गाव का सेटप तयार करवाया हैं जिसमें ग्रिशा को ये फी लोगा की 18 सेंचुरी के विलेज में हैं जहां पर वो एक आल्मोस्ट स्लेव की जिन्दगी जीएगा नहां पे काम करने वाले सभी लोग एक्टर्स हैं और गाव में अ लेकिन वो ग्रिशा को सुधारना चाते थे इधर ग्रिशा ये सोच रहा होता है कि वो टाइम ट्रेवल करके साइद पास्ट में आ गया हैं ग्रिशा की हालत बहुत बुरी थी उसको जमीन पर नीन रही आती हैं उसको सुबह सूरज उगने से पहले उठना पड़ता हैं उस उसके फादर उसकी साधी एक रिच पर बुड़े आदमी से करना चाते हैं इसलिए वो बहुत दुखी है इस पर ग्रिशा कहता है कि ये तो अच्छी बात है बुड़ा जल्दी ही मर जाएगा और सारी दौलत तुम रख लेना एक दिन ग्रिशा चिकन सूप बनाने के लिए चिकन को चुरा लेता है क्योंकि यहां के वेजेटेरियन खाने से ये बोर हो चुका था ग्रिशा का फ्रेंड जब ग्रिशा से चिकन सूप मांगता है तो वो कहता है कि मैंने तो सारा चिकन सूप खतम कर दिया है। कोई फरक नहीं पढ़ रहा होता है। थोड़ी देर बाद में ग्रिशा का फ्रेंड उसको उसकी पीट पर मार के साइन दिखाता है। जबरदस्ती करने लगता है लेकिन तभी वहाँ पे दूसरे विलेजर्स या फिर एक्टर्स आ जाते हैं और लीजा वहाँ से घोड़े पे बैट के चली जाती है। इधर कंट्रोल बिल्डिंग में ग्रिशा के फादर ये सब बंद करने को कहते हैं क्योंकि उनका बिटा अभी भी नहीं सुद्रा था और अभी भी वो लड़कियों के साथ जबरदस्ती करने पे उतर आया था। लेकिन तभी वहाँ पे एक न्यूज आती है कि ग्रिशा लीजा से माफी मागना चाता है। अब ये इन लोगों को एक positive development दिखा तो वो लीजा को instruct करते हैं कि वो ग्रिशा से जाके मिले। जब लीजा ग्रिशा से जाके मिलती हैं तो ग्रिशा उसको sorry बोलता है तो लीजा उसको माफ कर देती हैं कुस दिनों बाद में इस गाउं में एक बहुत बड़ा फेस्टिवल होता हैं जिसमें ये कहा जाता है कि ये रात जिस लड़की या लड़के के साथ आप बिताओग हो सके लेकिन ग्रिशा उसके पीछे नहीं जाता हैं बलकि वहाँ पर बैटी हुई लीजा के पास आके बाते करने लग जाता हैं और कहता हैं कि मैं तो future से आया हूँ वहाँ पर बहुत सारी technologies हैं तभी वहाँ पे ग्रिशा का friend आता है और वो कहता है कि अगलिया नदी में ड control room में बैठे लोगों को भी समझ में नहीं आता कि ये कहां चला गया क्योंकि by nature ग्रिशा एक playboy था लेकिन अगलिया को छोड़के ग्रिशा अपने friend के पास जाता हैं और वो पुस्ता हैं कि लीजा कहां पे रहती हैं मुझे लीजा से मिलना है इधर control room से लीजा को instruction पास की जाती हैं कि ग्रिशा तुमसे मिलने आ रहा है तुम लोग जल्दी से तयार हो जाओ तो लीजा दूसरे सभी लोगों को छुपा लेती हैं और अपने आपको गाउं के कपड़ों में तयार रखती हैं ग्रिशा लीजा को कहता है कि चलो मेरे साथ वाक पे चलो और हैं इसलिए लीजा को अब उसके लव इंट्रेस्ट का रोल प्ले करना पड़ेगा लीजा का ये नया रोल लीजा के असली बॉइफ्रेंड एलक्सी को पसंद नहीं आता जो यहां पर लेंड ओनर के बेटे का किरदार निभा रहा था लेकिन लीजा उसको कहती हैं कि हम सब ग्रिशा को एक अच्छा इंसान बनाने के लिए आये हैं और हम सब का साथ ही इस प्रोजेक्ट को सफल बना सकता हैं अब ग्रिशा लीजा के साथ जदा टाइम स्पेंड करने लगा और धीरे दीरे इन लोगों की बॉंडिंग काफी अच्छी हो गई और ग्रिशा लीजा के प्यार में पढ़ जाता है एक दोपेर को ये दोनों जब घुम रहे थे तो वो देखते हैं कि आस्मान में एक पक्सी अजीब तरीके से उड़ रहा है लीजा को पता था कि ये ड्रोन है इसलिए वो उसको डिस्ट्रेक्ट करने की कोसीज करती हैं कि अगर कुछ भी हो तो ड होते हैं और इंटिमेट होने लग जाते हैं ठीक उसी टाइम लीजा और ग्रिशा वहां पर आ जाते हैं लीजा अपने बॉइफ्रेंट को दूसी लड़की के साथ इंटिमेट होता हुआ देख के बहुत दुखी होती हैं अगलाय और एलेक्से को डारेक्टर बुला के साथ डिनर करता हैं डिनर के बाद में ये लोग थोड़ा टाइम स्पंड करते हैं और ग्रिशा लीजा को कहता है कि अगर तुम को गिड्नैप किया गया है और वहाँ पर उसको बहुत बुरी तरह से रखा जा रहा है रश्या की पुलिस इस बात को धंबीरता से लेती हैं और इस किड्नैपिंग के केस की इन्वेस्टिकेशन में लग जाती है इदर गिशा के फादर पैनिक हो जाते हैं और वो कहते हैं कि स girls को भी अपने साथ ले जाना चाते थे वो भीड में से एक लड़की को चुनते हैं तो उस लड़की के father मंगोल से अपनी बेटी की भीक मागते हैं, लेकिन मंगोल सबको fair chance देते हैं, इसलिए वो कहते हैं कि तुम हमारे एक सैनिक से लड़ो, अगर तुम जीत गए तो तुमारी बेटी फ्री हो जाएगी अब इस आदमी और मंगोल सैनिक में काफी फाइट होती हैं ये दोनों एक्चुली काफी अच्छे स्टंट मैन होते हैं जिनको काफी जल्दी से डिरेक्टर ने प्रिपेर किया होता हैं ये दोनों फाइट करते हैं और सैनिक उस लड़की के फादर का सर ही काट देता हैं जो की फेक था फादर का ऐसा सेक्रिफाइस देख के मंगोल उस लड़की को फ्री कर देते हैं और दूसरी लड़की को अपने साथ ले जाने की प्लानिंग करते हैं वो लीजा को चोईस करते हैं अब उसके लिए लड़ने वाल कोई नहीं था, ग्रिशा का फ्रेंट ग्रिशा को कहता है कि क्या तुम अपनी लेडी लव लीजा को प्रोटेक्ट नहीं करोगे, तो ग्रिशा कन्फ्यूज हो जाता है और वहाँ से डर के मारे जाने लगता है, सब को ये बात काफी सर्प्राइजिंग लगती है, क्योंकि उन पे पुलिस आ जाती है, लेकिन ग्रिशा यहाँ पे था ही नहीं, तो डिरेक्टर कहता है कि मेरी मूवी की सूटिंग चल रही थी, पुलिस इसमें कुछ भी नहीं कर सकती थी, योकि सूटिंग करना तो कोई क्राइम है नहीं, पुलिस भी चुपचाप वहाँ से चली जाती अब लीजा और ग्रिशा घोडे पे चलते चलते गाव की लिमिट से बाहर चले जाते हैं, और वहाँ पर उनको एक modern petrol pump दिखता है, जिससे ग्रिशा काफी confused हो जाता है, पुल खुलती हुई दे के लीजा सब बताने ही वाली होती है, कि ठीक उसी टाइम स्नाइप पर ट्रंक नहीं कर पा रहा, नाइट पार्टी में भी जाता है, तो उसको वो मज़ा नहीं आ रहा, जो उसको तीन महीने पहले आता था, उसको अपनी गलती का एसास होने की वज़े से वो अपनी luxury car उस traffic police वाले को दे देता है, जिसको उसने hospital पहुँचा दिया था, एक दिन नाइट क पहा, वो सच है, वो आज भी उससे प्यार करता है, तो लीजा कहती है कि वो भी उससे प्यार करती है, और दोनों मिल के kiss करते हैं, कुस दिनों बाद में हम देखते हैं कि ग्रिशा के फादर anesthesia से साधी करते हैं, और अपने फादर को thanks कहता है कि उन्हों ने उसको एक better person बना इसी के साथ ये movie खताम हो जाती है, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सबस्क्राइब कीजिए and thank you for watching.